आज आपको बताएंगे एक ऐसे काले खेल की कहानी जिसे सुनकर आप भी सन्न रह जाएंगे कि कैसे देश की राजधानी के बगल में एक Builder और जज सरकार की नाक के नीचे काली कमाई का बड़ा खेल खेल रहे थे। एक ऐसा खेल जिसमें एक नहीं, दो नहीं, पचास और सौ भी नहीं, बल्कि हजारों करोड़ों का घोटाला शामिल है। जी हां, हरियाणा में अब तक के सबसे बड़े घोटाले और इस घोटाले में शामिल जज और Builder के भ्रष्टाचार की जुगलबंदी की ये स्याह काली सच्चाई है। नमस्कार, मैं हूं लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. दरअसल हरियाणा में सीबीआई की स्पेशल कोर्ट के जज सुधीर परमार और M3M Builder के भ्रष्टाचार के मामले में लगातार कई सनसनीखेज खुलासे हो रहे हैं। केस में सुधीर परमार M3M और आईआरईओ जैसे नामी Builder कथित सांठगांठ कर करप्शन का खेल खेल रहे थे। एसीबी ने अपनी एफआईआर में जज सुधीर परमार, M3M और आईआरईओ Builder की पूरी काली करतूत का सिलसिलेवार ढंग से ब्यौरा दिया है। एफआईआर में सुधीर परमार की अलग-अलग लोगों के साथ हुई बातचीत से जुड़ी ऑडियो रिकॉर्डिंग और व्हाट्सएप चैट का जिक्र है। ऑडियो रिकॉर्डिंग में परमार एक केस में आरोपियों की मदद के बदले में पाँच से सात करोड़ रुपए मांग रहे हैं, तो वहीं व्हाट्सएप चैट से उन्होंने आईआरईओ केस के आरोपियों द्वारा पाँच करोड़ रुपए दिए जाने का भी जिक्र किया है। भतीजा अजय परमार था M3M और सुधीर परमार के बीच का बिचौलिया। सुधीर परमार ने पहले अपने भतीजे को गुरुग्राम में एएसआई एडीओ के रूप में तैनात किया, जहां अपनी आधिकारिक पहुंच का फायदा उठाते हुए सुधीर परमार M3M और आईआरईओ समूह के मालिकों के संपर्क में आया। इसके बाद जज ने भतीजे अजय परमार को M3M Builder के पास कानूनी सलाहकार के रूप में बारह लाख रुपए सालाना के पैकेज पर नियुक्त करवा दिया। बाद में सुधीर परमार को जब पंचकुला में सीबीआई ईडी के स्पेशल जज के रूप में ट्रांसफर किया गया तो M3M ने जज के भतीजे का सालाना पैकेज अठारह से बीस लाख रुपए कर दिया। एसीबी ने अपनी रिपोर्ट में बड़ा खुलासा करते हुए बताया है कि इसके बाद जज सुधीर परमार सीबीआई ईडी का स्पेशल जज होने के नाते आरोपी बिल्डरों से अपने भतीजे के जरिए पैसों की उगाही करके उनके पक्ष में फैसले सुनाने लगा था। आपको बता दें कि एफआईआर में ये भी खुलासा है कि सुधीर परमार M3M Builder से अपने भतीजे के मोबाइल फोन के इस्तेमाल से डीलिंग करता था। M3M के डायरेक्टर रूप कुमार बंसल और सुधीर परमार की डीलिंग की बातचीत का जिक्र भी एफआईआर में है।
पंचकुला में तैनात सुधीर परमार पर तीन महीने से थी एसीबी की नज़र। हरियाणा में सीबीआई की स्पेशल कोर्ट पंचकुला में है। इसी अदालत के जज सुधीर परमार पर हरियाणा Anti Corruption Bureau की टीम तीन महीने से नजर रखे हुए थी। सुधीर परमार के भ्रष्टाचार के सबूत हाथ लगने के बाद एसीबी ने 21 फरवरी को उन पर केस दर्ज करने के लिए पंजाब व हरियाणा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रविशंकर झा से अनुमति मांगी। अप्रैल महीने में एसीबी द्वारा सुधीर परमार के भ्रष्टाचार के सबूत दिखाए जाने के बाद हाईकोर्ट ने उनके खिलाफ केस रजिस्टर करने की अनुमति दे दी, जिसके बाद एसीबी ने जज M3M Builder और अजय परमार पर शिकंजा कस दिया। एसीबी की एफआईआर में जज के साथ M3M का डायरेक्टर रूप बंसल का भी नाम शामिल है। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की ओर से परमिशन मिलने के बाद एसीबी ने 17 अप्रैल को एफआईआर दर्ज की। इसमें सीबीआई जज सुधीर परमार, उनके भतीजे अजय परमार और real estate company M3M India private limited के डायरेक्टर रूप बंसल के खिलाफ एंटी करप्शन एक्ट की धारा सात, आठ, ग्यारह व तेरह और आईपीसी की धारा 120 बी के तहत केस रजिस्टर किया गया। सुधीर परमार का भतीजा Ajay Parmar real estate company M3M में कानूनी सलाहकार भी है। इस एफआईआर में सुधीर परमार के करप्शन से जुड़े सबूतों और दस्तावेजों का जिक्र भी है। सुप्रीम कोर्ट की अनुमति के बाद सस्पेंड। हाई कोर्ट की परमिशन के बाद एसीबी ने सुधीर परमार के पंचकुला और गुरुग्राम स्थित आवास पर रेड की। इसमें भ्रष्टाचार से जुड़े कई सबूत मिले, जिनकी जानकारी एक रिपोर्ट के जरिए पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट को दी गई थी। हाई कोर्ट ने रिपोर्ट स्टडी करने के बाद मामले को बेहद गंभीरता से लेते हुए सुधीर परमार को सस्पेंड करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से अनुमति मांगी। सुप्रीम कोर्ट की अनुमति मिलने के बाद हाईकोर्ट ने 27 अप्रैल को सुधीर परमार को सस्पेंड कर दिया। सात करोड़ की डिमांड, पाँच करोड़ रुपए पहले भी देने का दावा। एसीबी की एफआईआर में सुधीर परमार और एक अन्य व्यक्ति के बीच हुई व्हाट्सएप चैट के स्क्रीनशॉट का जिक्र है। इसमें वह ईडी से जुड़े केस में मदद करने के लिए पाँच करोड़ रुपए से सात करोड़ रुपए तक का डिमांड कर रहा है। एफआईआर के मुताबिक सुधीर परमार ने व्हाट्सएप चैट के दौरान अज्ञात व्यक्ति से रिश्वत लेने की डिमांड की। इस पर अज्ञात शख्स ने उसे रिप्लाई किया कि आईआरयू केस के आरोपियों द्वारा उन्हें पहले ही पाँच करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। एफआईआर में कहा गया कि यह व्हाट्सएप चैट कथित तौर पर परमार के अपने मोबाइल फोन के साथ-साथ उनके भतीजे अजय परमार के मोबाइल से ही की गई है। दूसरी रिकॉर्डिंग में मांगे डेढ़ करोड़ रुपए। एसीबी की एफआईआर में तीन ऑडियो रिकॉर्डिंग्स का जिक्र है। एक ऑडियो रिकॉर्डिंग में सुधीर परमार किसी आरोपी से मिलने के लिए डेढ़ करोड़ रुपए प्रति व्यक्ति 50 लाख रुपए डिमांड कर रहा है। सुधीर परमार इन रिकॉर्डिंग में M3M कंपनी के डायरेक्टर रूप बंसल से कह रहे हैं कि उन्हें डर है कि किसी संवेदनशील जगह पर उनकी पोस्टिंग के चलते आरोपी के साथ उनके संबंधों का खुलासा हो सकता है। उन्होंने रूप बंसल से कहा कि कभी भी उनसे पर्सनल मोबाइल फ़ोन पर बात ना किया करो, बातचीत के लिए सेफ ऐप का ही इस्तेमाल किया। एफआईआर के अनुसार सुधीर परमार किसी केस में डीलिंग के लिए और M3M व आईआरओ केस के आरोपियों से अपने भतीजे अजय परमार के मोबाइल फ़ोन के जरिए ही बातचीत करते थे। इसमें भी वह व्हाट्सएप और फेस टाइम जैसे ऐप का इस्तेमाल करते थे ताकि रिकॉर्डिंग वगैरह न हो सके। M3M कंपनी का रूप बंसल भी एक ऑडियो रिकॉर्डिंग में सुधीर परमार से कहता है कि वह उससे कभी उसके फ़ोन पर बात नहीं करते और हमेशा अजय परमार के मोबाइल का ही इस्तेमाल करते हैं। ऑडियो रिकॉर्डिंग में परमार के ये दावे एसीबी के पास मौजूद हैं। एसीबी के पास मौजूद ऑडियो रिकॉर्डिंग के अनुसार सुधीर परमार ने एक व्यक्ति के साथ बातचीत में स्वीकार किया है कि उसने M3M कंपनी के रूप बंसल को ईडी कंपनी के केसों में आरोपी बनने नहीं दिया है। वहीं रूप बंसल के साथ एक अन्य रिकॉर्डिंग में उसने वादा किया है कि अगर उन्हें सीबीआई केस में छोड़ दिया गया तो वह उन्हें ईडी केस में आरोपी नहीं बनने देंगे। 1200 करोड़ रुपए की संपत्ति से संबंधित एक अन्य ऑडियो रिकॉर्डिंग में सुधीर परमार का दावा है कि उन्होंने सुनील यादव से बात की है कि वह इसे अटैच करने की अनुमति नहीं देंगे, बशर्ते कुछ पैसों का लेन देन किया जाए। निलंबन से पहले इसीलिए लेनी पड़ी सुप्रीम कोर्ट से परमिशन। सीबीआई की पंचकुला अदालत में कई बड़े मामलों की सुनवाई चल रही है। हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के खिलाफ दर्ज केसों की सुनवाई भी इसी कोर्ट में हो रही है। सुधीर जज इसी कोर्ट के जज हैं। उन्हें सस्पेंड करने से पहले हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट से परमिशन एक विशेष आदेश की वजह से लेनी पड़ी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार बड़े केसों की सुनवाई कर रहे जज का एक तय समय से पहले तबादला नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के इसी ऑर्डर की वजह से हाई कोर्ट को सुधीर परमार पर एक्शन की अनुमति लेनी पड़ी। इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.